नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त बबलू कुमार और आप देख रहे हैं बबलू यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, video को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको video कैसी लगती है। और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि मैं जो भी विडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच सके। तो दोस्तों, आइए आज हम लोग जानते हैं कि फ्यूल pump जो होता है वो कैसे सेट किया जाता है। तो उसी की जानकारी हम आपको दे रहे हैं आज कि फ्यूल pump कैसे सेट किया जाता है। ये जो फ्यूल pump का पार्ट है इसको मैंने पूरा डीजल से धो करके और रख दिया है। और सबसे पहले हम क्या करेंगे, यह जो फ्यूल pump है, हैं, इसको ऊपर से इसमें क्या करेंगे कि डाल देंगे। और डालते समय एक चीज़ ध्यान यह रखेंगे कि इसके अंदर यह जो छेद आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एक कील है जो कि अंदर निकला होता है। और ये जो फ्यूल pump है जिसमें देख रहे हैं इसमें भी एक खांचा है और इस खांचे को मतलब ऐसे उसमें ऊपर से डालेंगे कि वो जो कील है इस खांचे में आकर के लग जाए। और इसको पलट करके हम देख लेंगे कि यह सही खांचे में पहुंचा है कि नहीं पहुंचा है। इसके बाद वाल, और इसका वाल लगाने के बाद इसका ये जो फ्लू पिन है, यह फ्लू पिन उसमें हम लगा देंगे। और उसके बाद से क्या करेंगे कि ये जो स्प्रिंग देख रहे हैं, इस स्प्रिंग को उसमें हम लगा देंगे। और स्प्रिंग लगाने के बाद उसको यह जो नट है इसको कस देंगे उस पर। और यह कसने के बाद से देखिए इसको रिंच से मतलब जित बढ़िया से इसको हम टाइट कर देंगे। हम्म, और उसके बाद से यह देख रहे हैं जो गियर है, यह गियर है, इसको डालने से पहले देखिए इसमें दोनों में मार्का लगा हुआ है, एक चिन्ह लगा हुआ है जो कि चिन्ह है। यह गियर डालते समय यह चिन्ह दोनों आपस में मिलना चाहिए, ठीक है। तो इसको पहले हम इसको लगा देंगे। चलिए इसको दिखा रहे हैं, देखिए इसको लगा दिया गया। हाँ, तो इसके बाद दोस्तों ये जो वाशर आप देख रहे हैं, इस वाशर को इसमें हम बैठा देंगे और इस वाशर को पेचकस की सहायता से उस में बढ़िया क्या करेंगे कि बैठा देंगे। और बैठाने के बाद इसमें जो मतलब चारों तरफ से वह बैठ जाए। उसके बाद से स्प्रिंग को क्या करेंगे कि स्प्रिंग को उसमें हम डाल देंगे। स्प्रिंग को डालने के बाद से या जो और उसके बाद से इसमें स्प्रिंग डालने के बाद से जो फ्यूल pump है, देखिए फ्यूल pump में कट है, वहाँ पे जो दिखाई दे रहा है कट है और इसमें वहाँ पे उंगली के पास कट है। इन दोनों इस फ्यूल pump को ऐसे डालेंगे कि वह उसी के एकदम ठीक सामने जाए। हम्म और उसके बाद से यह जो ऊपर का वाशर है, इस वाशर को उसमें लगा देंगे। देखिए हम लगा रहे हैं और उसको लगाने के बाद से यह बढ़िया से बैठ जाएगा। इसको लगाने के बाद से हम क्या करेंगे कि ऊपर नीचे उसको दबा लेंगे, जैसे कि वह प्रेशर के समान ऐसा महसूस हो कि ऊपर नीचे दब। तो इस पर हम क्या करेंगे, जैसे मैं दबा के दिखा रहा हूँ उसी तरह से अगर दबने लगेगा तो यह जो कैप है इसके ऊपर से हम क्या करेंगे, कैप को लगा देंगे। कैप को लगाने के बाद यह जो है लाक है, उसको लाक को उसमें हम लगा करके बढ़िया से बैठा देंगे। और बैठाने के बाद से यह देखिए आपका जो यह फ्यूल pump है वह तैयार हो गया। तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। और कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि ऐसे मैं यूजफुल video आपके लिए डालूं या न डालूं। अगर आपको video पसंद आएगी, अगर आप हाँ कहेंगे, कमेंट में अगर जवाब देंगे कि हाँ डाला जाए, तो ऐसे ऐसे मैं video बनाकर आपके लिए डालता रहूँगा, पेश करता रहूँगा। तो दोस्तों तब तक के लिए विदा लेते हैं, फिर नेक्स्ट video मिलेंगे। धन्यवाद।